हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अगर आप B.Sc कर रहे हैं या इंजीनियरिंग कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर Mathematics पूछा जाता है, हमारा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सुन, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं इवोल्यूट क्या होता है। सुनिए, differential calculus का टॉपिक है। सुन, ये जो कंसेप्ट है ये एनवेलप से भी निकलता है और जो हमारे पास रेडियस ऑफ कर्वेचर में सेंटर ऑफ कर्वेचर का जो कंसेप्ट होता है उससे भी यहाँ पे ये निकलता है। सुनिए, कंसेप्ट क्या होता है और कैसे हम यहाँ पे क्वेश्चंस एग्जाम में करते हैं, सुन देखिए। सुन, इवोल्यूट होता क्या है? The locus of centre of curvature of a curve is called evolute. सुन, जो भी हमारे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है उसका जो लोकस होता है वो हमारे पास यहाँ पे इवोल्यूट कहलाता है। सुन, एक कंसेप्ट और होता है यहाँ पे कि जो भी हमारे पास कर्व है उसके नॉर्मल का जो एनवेलप होता है वो भी इवोल्यूट कहलाता है। तो हम दो तरीके से यहाँ पे निकाल सकते हैं। या तो हम क्या करें, किसी भी कर्व का अगर हमें इवोल्यूट निकालना है तो हम क्या करेंगे, उसका सेंटर ऑफ कर्वेचर निकालेंगे और उसका जो लोकस होगा वो हमारे पास यहाँ पे इवोल्यूट हो जाएगा। या फिर दूसरा तरीका ये हो सकता है कि हम क्या करें, उसके नॉर्मल का कर्व निकालें और नॉर्मल के कर्व से हम यहाँ पे क्या करें, उसका एनवेलप निकालें, तो यार वो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसका इवोल्यूट हो जाएगा। सुन, एक एग्जांपल दूंगा जिसको दोनों मेथड्स में यहाँ पे करके बताऊंगा। तो सुन, शुरू करते हैं, एक एग्जांपल देता हूं और इस एग्जांपल के थ्रू मैं आप समझाने की कोशिश करता हूं। सुन, हमारे पास दे रखा है कि find the evolute of parabola y square is equal to four x. तो हम जानते हैं कि y square is equal to four x है, इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर को मैंने बताया था, अगर आपने नहीं देखा है रेडियस ऑफ कर्वेचर की पूरी प्लेलिस्ट तो सुन आप आई पे जाके देख सकते हैं, या स्क्रीन पे भी आपको सेंटर ऑफ कर्वेचर का वीडियो नजर आ जाएगा। सुन, y square is equal to four x में हमारे पास यहाँ पे जो उसका सेंटर होता है उसको हम एक्स बार वाई बार से डिनोट करते हैं और एक्स बार का जो कोऑर्डिनेट होता है वो होता है x minus y one one plus y one square upon y two. सुन, ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसका एक्स बार का फार्मूला होता है और जो वाई बार होता है वो होता है हमारे पास y plus one plus y one square upon y two, जहां पर y one and y two जो होता है वो dy by d x and d two y by d x square होता है। इसमें ये जो कर्व है इसका dy by D x निकालेंगे तो इसमें हमारे पास ये आएगा two y d y by d x is equal to, यहां से हमारे पास ये फोर ए आएगा, तो सुन यहां से हमारे पास dy by D x की जो वैल्यू होगी वो आएगी टू ए अपॉन वाई आ जाएगा। सुन, ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगा, इसको हम वाई वन से भी डिनोट करते हैं। सुन, जब इसका एक और बार डिफरेंशिएट करेंगे वाई टू तो यार ये आ जाएगा माइनस का two a upon y square और वापस वाई का हो जाएगा वाई वन। सुनिए, वाई वन की वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए आप, तो ये वाई वन की वैल्यू उठा के आप यहाँ रखेंगे तो सुन ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का फोर ए स्क्वायर और ये वाई और ये वाई, सुनिए वाई क्यूब हो जाएगा। जब ये दोनों वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे तो सुनो हमारे पास एक्स बार वाई बार की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, तो सुन जो एक्स बार आएगा हमारे पास वो आएगा एक्स माइनस वाई वन। तो सुन वाई वन की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ रही है two a upon y one plus Four a square upon y square divided by y two, सुनिए हो जाएगा माइनस का four a square upon y cube हो जाएगा। अगर आप देखेंगे तो माइनस माइनस कैंसिल और इसको सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ पे तो हमारे पास यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी x प्लस, सुनिए यहाँ पे देखेंगे तो y से y कैंसिल हो रहा है तो एक y स्क्वायर हमारे पास ऊपर चला जाएगा, तो यार ये हो जाएगा हमारे पास y स्क्वायर अपॉन, सुन यहाँ पे a से कैंसिल हो गया तो नीचे हमारे पास एक टू ए बी बचेगा एंड यहाँ पे आएगा वन प्लस, सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी फोर ए स्क्वायर और वाई स्क्वायर की वैल्यू, सुन वाई स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास फोर एक्स है तो मैं यहाँ रख ही देता हूँ इसको, है ना। हम चाहते हैं सबका सब एक्स एक्स की फॉर्म में आ जाए तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। सुन यहाँ भी हम एक को एक बार सिंप्लीफाई करते हैं फिर बाद में हम इसको निपटते हैं। तो सुन जो एक्स बार आएगा हमारे पास वो आएगा x plus y square upon two a and सुन यहाँ पे हमारे पास आएगा ए से कैंसिल, फोर से फोर कैंसिल, तो सुन ये आएगा हमारे पास ए बाय एक्स। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आएगी। तो सुन ये जो वाई स्क्वायर है हमारे पास यहाँ दे रखा है, इस वाई स्क्वायर की जगह पे हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सुन वैल्यू रख सकते हैं। तो ये भी हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, सुन फोर ए एक्स आ जाएगा। तो सुन आप देखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आएगी एक्स प्लस ए से कैंसिल, तो सुनिए आएगा two x and one plus a by x आ जाएगा। सुनिए हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी, सही है। तो सुनो आप यहाँ पे क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा x plus two x plus यहाँ पे हमारे पास ये आएगा two a x upon x आएगा। तो सुन यहाँ से हमारे पास जो एक्स बार कोऑर्डिनेट आएगा वो आएगा हमारे पास थ्री एक्स प्लस सुन टू ए आ जाएगा। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा। सुन वाई बार की जो वैल्यू आएगी हमारे पास वो आएगी y bar is equal to y plus, सुन यहाँ पे हमारे पास आएगा वन प्लस, सुन यहाँ से हमारे पास वाई वन स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे पास four a square upon y square divided by y two, सुनिए हो जाएगा माइनस का four a square upon y cube. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो सुन वाई एंड यहाँ पे आ जाएगा माइनस का y cube upon four a square and one plus, सुन ये आ जाएगा हमारे पास four a square upon y square, right. ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, सुन इसकी वैल्यू आ जाएगी। सुन इसको अंदर की तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तो जब आप अंदर की तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा y minus y cube upon four a square. सुनिए जब अंदर जाएगा तो फोर ए स्क्वायर से फोर ए स्क्वायर कैंसिल, ये माइनस का वाई हो जाएगा। तो आप देखेंगे वाई से वाई कैंसिल, तो सुन इसका जो वाई बार आएगा वो हमारे पास आएगा सुन माइनस का y cube upon four a square. सुन ये हमारे पास एक्स बार वाई आएगा, वाई बार आ गया ना। तो सुन हम हमारे पास क्या हो गया, सुन सेंटर के कोऑर्डिनेट आ गए। अब सेंटर के कोऑर्डिनेट से हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको इसका पाथ निकालेंगे कि इसका जो हमारे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर का लोकस क्या आएगा, वो जो लोकस आएगा वही हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, सुन इसका इवेल्यूट होता है। इसमें हमें क्या करना है, यहाँ से इन दोनों से हमें एक्स और वाई को एलिमिनेट करना और x bar y bar form में आंसर लेके आना है, राइट। तो हम क्या करेंगे, सुन यहाँ पे सबसे पहले मैं वाई बार को पकड़ता हूँ। तो सुन वाई बार की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास आ रही है सुन वाई क्यूब। तो सुन यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, वाई की जो वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे पास four a x power one by two. सुन ये हमारे पास वाई की वैल्यू आएगी, इस वाई की वैल्यू उठा को हम यहाँ रखेंगे। सुन यहाँ पे हमारे पास वाई की वैल्यू आएगी तो ये आएगी माइनस का, सुन यहाँ से आएगा इसकी वैल्यू फोर ए एक्स की पावर, सुनिए क्यूब है तो ये थ्री बाई टू हो जाएगा, डिवाइडेड बाय हमारे पास ये फोर ए स्क्वायर आ जाएगा। सुन ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगी। नाउ इसको क्या करेंगे, सुन थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। सुन यहाँ पे मैं ऐसा लिख सकता हूँ, सुन ये हमारे पास थ्री बाई टू पावर है तो ये फोर ए एक्स आएगा एंड अंडर रूट ऑफ यहाँ पे हमारे पास ये फोर एक्स आ जाएगा divided by four a square. अगर आप देखेंगे तो सुन फोर से फोर भी हमारे पास कैंसिल हो रहा है, ए से ए भी हमारे पास यहाँ पे कैंसिल हो रहा है। तो सुन वाई बार की जो वैल्यू आ रही है, सुन यहाँ पे क्या करेंगे, फोर से फोर कैंसिल करेंगे ए, तो सुन एक तो पहली बात तो यहाँ माइनस आ जाएगा, सुन यहाँ पे नीचे ए तो यार कैंसिल करेंगे तो ये हमारे पास रूट ए हो जाएगा और सुन यहाँ पे आएगा हमारे पास एक्स रूट एक्स। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी। अब हमारे पास एक्स की वैल्यू स्टूडेंट यहाँ से रखेंगे तो सुन एक्स की जो वैल्यू आएगी, अगर आप देखें इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यार ये थोड़ा सा मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ कि एक्स की power three by two divided by root है। सुन मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ। अब यहाँ से हमारे पास जो एक्स की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूँ। सुन एक्स की वैल्यू बताता हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं थोड़ा सा क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड है बट सॉल्व करना पड़ेगा। सुन एक्स की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, एक्स बार माइनस का टू ए अपॉन थ्री। यार ये एक्स बार एक्स की जगह हम यहाँ पे क्या कर देंगे, इसकी वैल्यू पुट कर देंगे। तो सुन यहाँ से हमारे पास जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ से हमारे पास ये आएगा y bar is equal to minus का, सुन यहाँ पे एक तो हमारे पास वन अपॉन रूट ए हो रहा है एंड एक्स की वैल्यू सुन हमारे पास ये आ रही, तो यार रखूंगा एक्स बार माइनस का टू ए अपॉन थ्री का यहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है सुन पावर थ्री बाय टू आ रहा है, राइट। इसमें क्या करेंगे, दोनों तरफ हम होल स्क्वायर कर लेते हैं। जब इसका होल स्क्वायर करेंगे तो सुन ये आएगा वाई बार का whole square is equal to one upon a and सुन ये आ जाएगा हमारे पास एक्स बार माइनस टू ए का क्यूब और यहाँ पे थ्री का क्यूब, तो ये हमारे पास ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, राइट। ट्वेंटी सेवन को इधर मल्टीप्लाई कर दो तो सुन यहाँ से हमारे पास इसका जो आंसर आएगा twenty seven a y bar square is equal to x bar minus two a का होल क्यूब। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसका Evolute आ जाएगा। पर सुन चूंकि हमारे पास लोकस निकालना है तो जहां पर भी एक्स बार वाई बार है वहां पे हम एक्स और वाई रख देंगे वापस, है ना, क्योंकि लोकस में हम क्या करते हैं सुन जो भी हम यहाँ पे लेके चल उसमें जहां पर भी आ, हम एक्स बार वाई बार है वहां पे हम एक्स और वाई लिख देंगे, क्योंकि सेंटर का लोकस निकालो तो सेंटर की जगह हम एक्स और वाई पुट कर देंगे। तो सुनिए आएगा twenty seven a y square is equal to x minus two a का होल क्यूब आ जाएगा। तो ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सुन इसका आंसर आएगा। सुन नेक्स्ट मेथड देखिए, जब भी हमारे पास इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आता है तो एक तरीके से हम कर सकते हैं। हम क्या करेंगे सुन इसके नॉर्मल की इक्वेशन निकालेंगे। इसमें हमारे पास जो y square is equal to four a x होता है उसका जो नॉर्मल का इक्वेशन होता है वो ये होता है। अगर आपने पढ़ा हो तो सुन टू डी के अंदर ये हमने वीडियो भी अपलोड कर रखा है, वहां से भी आप देख सकते हैं। तो सुन y square is equal to four x होता है उसकी नॉर्मल की इक्वेशन ये होती है। इस यहाँ पे जो पैरामीटर है वो एम है। चूंकि हमारे पास कंसेप्ट क्या होता है Evolute का, कि जो भी हमारे पास कर्व दे रखा है उसके नॉर्मल की इक्वेशन का जो एनवेलप होता है वो हमारे पास Evolute होता है। तो सुनो हमें इसका एनवेलप निकालना, और एनवेलप निकालने का तरीका मैंने जस्ट पिछले वाले वीडियो में अपलोड किया था, अगर आप नहीं देखा तो आप IT पे जाके देख सकते हैं, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे भी दिख जाएगा। तो सुनो इसका एनवेलप कैसा निकालते हैं, हम यहाँ पे क्या करेंगे सुन इसको एम के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे और फिर हम यहाँ पे क्या कर देंगे एम को एलिमिनेट कर देंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे सुन डिफरेंशिएट करते हैं विथ रेस्पेक्ट टू एम, तो एम के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो जीरो आएगा, सुनिए एक्स आएगा माइनस का टू ए एंड ये आएगा माइनस का थ्री ए एम स्क्वायर, है ना। तो सुन यहाँ से हमारे पास जो m की वैल्यू आएगी वो हम निकालेंगे, तो three m square is equal to x minus two a, तो हमारे पास m की वैल्यू आएगी x minus two a upon three a का पावर वन बाई टू। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, m आ जाएगा। सुन इस m की वैल्यू उठा के हम यहाँ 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 रख देंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, सुन इसका एनवलप आ जाएगा और यही हमारे पास इसका इवेल्युएट भी होगा। इसमें क्या करेंगे, यहाँ से m कॉमन निकालेंगे तो ये आएगा x minus टू ए और m जो कॉमन निकाला उसकी वैल्यू हम यहाँ से रख देते हैं, तो ये आएगा x minus two a upon यहाँ पे थ्री ए की पावर हमारे पास वन बाई टू एंड सुन यहाँ से हमारे पास a m cube, इस इसका क्यूब करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास x minus two a upon three a की पावर हमारे पास ये थ्री बाई टू हो जाएगा, है ना, क्योंकि हम यहाँ पे इसका क्यूब करेंगे तो वन बाई टू का क्यूब हमारे पास थ्री बाई टू हो जाएगा। इसको इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो y is equal to बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू हो रही है वो हम लिखेंगे थ्री ए का रूट और ये हो जाएगा हमारे पास x minus टू ए की पावर थ्री बाई टू हो जाएगा, minus x minus two a की power three by two upon ये आएगा हमारे पास, अपॉन ये आएगा हमारे पास three a and root three a, है ना, क्योंकि थ्री ए की पावर हमारे पास थ्री बाई टू आ रही है। इसमें यहाँ पे करेक्शन है, यहाँ पे यहाँ पे ए भी आएगा, तो अगर आप देखेंगे है ना, क्योंकि ये हमारे पास ए एम क्यूब है तो ये हमारे पास ए आ जाएगा। इसमें हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, y is equal to x minus two a की power three by two upon root three a common निकालेंगे तो सुन यहाँ तो वन हो जाएगा और ये ए से कैंसिल करेंगे तो यहाँ से ये वन बाई थ्री आ जाएगा, राइट, है ना, क्योंकि ए से हमारे पास यहाँ पे कैंसिल भी हो जाएगा, राइट ना। उसको सिंप्लीफाई करेंगे तो y is equal to ये आएगा टू बाई थ्री, है ना, तो ये आएगा two by three and x minus two a की power three by two upon root three आएगा। अब इसको क्या करते हैं, दोनों तरफ होल स्क्वायर कर लेते हैं ना। जब दोनों तरफ हम होल स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, सुन ये भी हम स्क्वायर कर देंगे एंड ये भी हम क्या कर देंगे, सुन इसका स्क्वायर कर देंगे। अगर जब ऐसा करेंगे आप तो सुन ये आ जाएगा हमारे पास y square is equal to सुनिए आएगा four x minus two a की पावर थ्री डिवाइडेड बाय, यहाँ से इसका स्क्वायर करेंगे तो ये नाइन हो जाएगा और ये हमारे पास थ्री हो जाएगा, सुनिए हो जाएगा ट्वेंटी सेवन ए। इस ट्वेंटी सेवन ए को आप इधर ले लीजिए तो twenty seven a y square is equal to four x minus two a का होल क्यूब। सुन जो मैंने आपको प्रीवियस मेथड बताया था, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर का आपको पाथ बताया था, लोकस बताया था, उससे भी हमारे पास जो इवेल्यूट जो आया था वो यही आया था। और सुन यहाँ पे हमने इसके नॉर्मल का जो एनवेलप है वो भी हमारे पास ये आ रहा और वो भी हमारे पास जो आंसर आ रहा वो बिल्कुल वही आ रहा जो हमारे पास उस मेथड से आया था, राइट, है ना। ये देखिए आप इस तरह से आप देख सकते हैं, है ना। तो दोनों तरीके से हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सुन इवेल्यूट को निकाल सकते हैं। सुन एक और क्वेश्चन देखते हैं, find the evolute of the ellipse x square upon a square plus y square upon b square is equal to one. सुन यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम इसके नॉर्मल की इक्वेशन निकालेंगे और नॉर्मल की इक्वेशन का फिर हम क्या करेंगे, एनवेलप निकाल देंगे। तो सुन इसकी जो नॉर्मल की इक्वेशन है, सुन equation of normal of ellipse At A cos theta comma B sine theta is, है ना। तो सुनिए यहाँ पे इसकी जो इक्वेशन होती है नॉर्मल की वो होती है A x upon cos theta minus y b upon sine theta is equal to A square minus B square. सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसका नॉर्मल होता है। नॉर्मली इसको क्या करते हैं सुन, इसके टेंजेंट की इक्वेशन निकालते हैं और टेंजेंट से हम इसका नॉर्मल निकाल सकते हैं, राइट। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या है, नॉर्मल की इक्वेशन है। अब आप देख रहे हैं सुन थीटा यहाँ पे क्या है हमारे पास, पैरामीटर। तो हम क्या करेंगे सुन थीटा को यहाँ पे एलिमिनेट कर देंगे। एलिमिनेट करने के बाद जो हमारे पास आंसर आएगा वो इसका एनवेलप आ जाएगा और वही हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, इसका Evolute हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे सुन यहाँ पे इसको डिफरेंशिएट कर लेते हैं, है ना। इसको हम क्या करेंगे यहाँ पे थीटा के रेस्पेक्ट में इसको डिफरेंशिएट करेंगे, पर पहले मैं इसको थोड़ा अच्छा से लिख लेता हूँ। तो ये आएगा A x sec theta minus y b cosec theta is equal to A square minus B square. सुन यहाँ पे जब इसका डिफरेंशिएट करेंगे, सुन यहाँ पे हम इसको थीटा के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आएगा A x sec theta tan theta आ जाएगा यहाँ पे माइनस, सुन यहाँ पे कॉसेक थीटा करेंगे तो ये आएगा minus cosec theta cot theta, तो सुन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये आएगा y b cosec theta cot theta is equal to यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा सुन जीरो आ जाएगा। नाउ हम अल्टीमेटली हम करना क्या चाह रहे हैं सुन यहाँ पे हम एलिमिनेट करना चाह रहे हैं। तो हम क्या करते हैं सुन यहाँ पे इसको उधर लेके जाते हैं, तो ये आएगा हमारे पास ए एक्स एंड इसको लिखेंगे साइन बाय कॉस, तो ये आ जाएगा हमारे पास sine theta upon cos square theta is equal to minus का वाई बाई बी। इसमें ये आ जाएगा हमारे पास कॉस अपॉन साइन, तो ये आ जाएगा cos theta upon sine square theta आ जाएगा। अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सुनिए साइन क्यूब हो जाएगा, यहाँ पे देखेंगे तो साइन क्यूब थीटा और ये नीचे आएगा तो सुनिए कॉस क्यूब थीटा आ जाएगा माइनस का यहाँ पे आएगा y b upon x a आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास ये जो वैल्यू आ रही है सुनिए आएगा tan cube theta is equal to minus का y b upon x a आ जाएगा। तो सुन टेन थीटा की जो वैल्यू आएगी है ना, यहाँ पे मैं इसको लिख लेता हूँ। तो सुन हमारे पास जो टेन थीटा की वैल्यू आएगी वो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी सुन, सुनिए आएगा y by b power one by three upon यहाँ से हमारे पास ये आएगा x a power one by three हो जाएगा। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा इसका टेन थीटा आ जाएगा। अब सुन यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर आप यहाँ पे हम ट्रायंगल बनाए तो यार ये हमारे पास क्या होता है परपेंडिकुलर होता है, तो यार ये हो जाएगा y b power one by three and ये हो जाएगा हमारे पास x a power one by three, और इन दोनों का स्क्वायर का अंडर रूट जो होता है ना, मतलब यहाँ पे इसका स्क्वायर करेंगे तो सुनिए आएगा y b power two by three plus x a power two by three. सुनिए इसका हाइपोटेनस हो जाएगा। अगर हम देखें तो सुनिए यहाँ से हमारे पास साइन थीटा की जो वैल्यू आएगी है ना, वो आएगी हमारे पास y b power one by three divided by, सुनिए आएगा y b power two by three plus x a power two by three है ना, और का अंडर रूट है तो वन बाई टू ले लेता हूँ है ना, भाई इसका अंडर रूट है तो मैंने इसको वन बाई टू ले लिया, चलेगा ना। सुन कॉस थीटा की जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास आएगी सुन x a power one by three divided by ये आएगा y b power two by three plus x a power two by three है ना, समझ में आ रहा है भैया? देखो ये आएगा हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, ये आएगा बेस अपॉन हाइपोटेनियस, राइट है ना, और पावर हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा वन बाय टू आ जाएगा, राइट। अब सुन यहाँ पे चूंकि हमारे पास टेन थीटा नेगेटिव है तो दोनों में से एक नेगेटिव होना चाहिए, तो मैं इसको नेगेटिव रख लेता हूँ, राइट। अब हम क्या करेंगे सुन, ये साइन थीटा कॉस थीटा की वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे और यहाँ पे साइन थीटा कॉस थीटा को हम एलिमिनेट कर देंगे, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसका एनवलप आ जाएगा नॉर्मल का, और वही हमारे पास क्या होगा, इसका इवेल्यूट हो जाएगा। सुन यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी वैल्यू रखेंगे तो एक्स अपॉन बेटा कॉस थीटा की वैल्यू रहेगी, तो ये आएगा x a power one by three upon this, तो ये अपॉन है तो ये ऊपर चला जाएगा, तो सुनिए आएगा y b power two by three plus x a power two by three power one by two, है ना, माइनस ये सुनिए आ जाएगा हमारे पास y b upon sine theta, बेटा साइन थीटा की वैल्यू हमारे पास क्या है सुन, माइनस का y b power one by three, और ये नीचे है तो ये अंडर ऊपर जो है ना ऊपर ले जाता हूँ मैं, तो सुनिए आएगा हमारे पास y b power two by three plus x a power two by three का power one by two is equal to हमारे पास ये आएगा a square minus b square. सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। नाउ हम क्या करेंगे सुन यहाँ पे देखेंगे तो सुन ये ए एक्स है और ये एक्स है पावर वन बाई थ्री, तो ऊपर हमारे पास बच जाएगा सुन ए एक्स की पावर टू बाई थ्री आ जाएगा, है ना। एंड सुन यहाँ पे भी इसको कैंसिल करेंगे तो यार यहाँ पे हमारे पास आएगा, पर आप देख रहे हो सुन ये वाली जो टर्म है ना ये तो कॉमन है, तो एक काम करते हैं इसको कॉमन निकाल लेते हैं ना, तो y b power two by three का पावर वन बाई टू इसको कॉमन निकालता हूँ। अब देखो ये इससे कैंसिल करेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास a x power two by three, सुनिए माइनस माइनस प्लस, बेटा ये तो कॉमन ले लिया, और यहाँ पे जब इसको कैंसिल करेंगे तो यार ये आ जाएगा हमारे पास y b power two by three is equal to a square minus का बी स्क्वायर आएगा। इस सुनिए आधी पावर है और ये हमारे पास एक पावर है, तो दोनों पावर हमारे पास क्योंकि सेम टू सेम है तो ये ऐड हो जाएगा। तो सुनिए आएगा a x power two by three plus y b power two by three, बेटा ये हमारे पास हो जाएगा थ्री बाई टू, है ना, is equal to a square minus b square, right. इसमें हम क्या करते हैं दोनों तरफ इसका होल स्क्वायर कर लेते हैं ना, जब दोनों तरफ होल स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा हमारे पास a x power two by three plus y b power two by three का क्यूब इज इक्वल टू ये आएगा a square minus b square का होल स्क्वायर। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका इवेल्यूट आ जाएगा। तो हमने क्या करा है सुन, ये एलिप्स है, इसके नॉर्मल की इक्वेशन निकाली और नॉर्मल का हमने एनवेलप निकाला, तो ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका इक्वेशन आएगा और यही हमारे पास यहाँ पे इसका इवेल्यूट होगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको बहुत ईजिली हम कर सकते हैं। सुन ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए, इसके सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए और इसका आंसर भी लिखिएगा। अगर आप CSIR NET, GATE या IIT-JAM exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा Mathscare App ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे कोर्सेज अवेलेबल है, इसको डाउनलोड कर लीजिए जो कि Android एंड iOS पे अवेलेबल है। अगर आप हमारी फ्री क्लासेस देखना चाह रहे हैं तो वन शॉट सीरीज, मैराथन और Combat Series ये सभी लाइव रहती है। इनके जो लिंक्स हैं वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे। अगर आप कैसे Mathscare App पे सब्सक्रिप्शन लेना इसका वीडियो देखना चाह रहे हैं तो यहाँ पे जाके देख सकते हैं। सो हमारी जो वन शॉट सीरीज है उसकी पूरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। प्लस हमारा जो differential calculus है, जहाँ पर हमने रेडियस ऑफ कर्वेचर है, एनवलप है, इवोल्यूट्स है और भी हम one by one videos upload कर रहे हैं, उसकी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। यहाँ जाके ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.